वेलकम दोस्तो आरके लेक्रिकल सैनल पर आज एक नए वीडियो के साथ आज हम देखेंगे कि LED पैनल क्या है, कैसे है, ये कैसे, इसको हम लगाते हैं, ये कैसे जलता है, सब देखेंगे तो दोस्तो देखें, ये 12W का LED पैनल लाइट है, जिसका की दो सल का गैरेंटी है, ये मैक्स कमपनी का बनाय हुआ है, जो की अच्छा लाइट दे रहा है, तो हम इसको यूज करके देख रहे हैं, ये देखेंगे, उपन करके हम देखेंगे, इसके अंदर क्या क्या है, लाइ ट्राइवर है, इसमें डेट डाल दिया हुआ, इसका भी एक साल का वारेंटी है, सोरी दो साल का, ये रहे हैं दोस्तो इसका काम है, एक सी से डी सी करना, ये लाइट हमारा इसी में नहीं चलेगा, अगर डी सी में हम इसको देदेंगे, तो ये जल जाएगा, खराब हो हो नोगे रहता है। कि हम सिलिंग के अंदर देना पड़ना है। सिलिंग को काटके। इसी के जर्य इंस्टल होके रहता है। इस नेगज से फिटिंग रहता है। यह सब्सक्राइब तो सब्सक्राइं को दिखता। कि तो यह जो राउंड सेफ है इसको हम कैसे बनाएंगे अगर दिया नहीं रहेगा तो हमको बनाना पड़ेगा यह देखें दोस्तों यह जो राउंड सेफ है इसी के यह जैसे दिखाया हुआ है यहां पर इस यह हमको काटना पड़ेगा इसका स्क्वेर वाला भी आता है राउंड वाला भी आ रहा है तो हमको इसको काटके इसी को लगाना चाहिए यह देखिए दोस्तो राउंड से अब कभी यही पर दिया हुआ है और स्क्वेर वाला भी दि करना बढ़ेगा आगे हम देखें के से काट के लगाता है यह देहिए दोस्तों यह च्डाइबर है यह लग होता है यह कनेक्टर के इसे के साथ यह ओपन हो गया अलग हो गया और light अलग हो गया इस जो connector दिया रहता है इसको plus minus लगने में positive negative में अलग हो जाएगा तो यह सोट हो सकता है चाहरा है तो इसको इसके मार्किंग के लिए यहां पर दिया हुआ है देखिए यहां पर देखिए कटा दिया हुआ है बीच में देखिए हाँ यह कोनेक्टर का वो जो मेल वाला सौइट का कटा हुआ है और यह फिमेल का देखिए यह एक दिया हुआ मार्किंग दिखिए हां उसी को लगाना चाहिए यह लगेगा तो प्लस मैनस का चेंज होने का कोई चांस नहीं रहेगा मैं हम देखिए इसको मार्किंग कर रहे हैं वो जो कर पीश दिया था उसी के बराबर का यह राम से घंग मिल गया तो इसी से पेंसिल में मार्किंग कर रहे हैं जोस्तों हमेशा ध्यान रखना कि ए जो काम होता है इलेटिकल का जो जहां पे भी तार बगार कुछ निकलेगा उसको लाइन पावर गड़ करके काम करना क्योंकि हमेशा हमारे साथ डेंजर हो सकता है नहीं भी हो सकता है यह दिखे दोस्तों इसमें हम पेले छेद कर रहे हैं फिर उसी छेद के पास से हमको एक अक्सो ब्लेड लेके राउंड सेब में इसको काटना पड़ेगा इसको जो लाइट लाइट लगाएंगे उसका जो पॉंट रहता है पहले से इसको वाइरिंग किये हैं गारे करके उसका अब पॉंट है दोनों पॉंट इसको हम निकालती हैं वहीं पर कि दोस्तों यह लागबाग कटाई हमारा अधा हो चुका है अभी बहुत है आसाने दोस्तों यह कोई बड़ी काम नहीं है पर थोड़ा सफाइस करना पड़ेगा नहीं तो यह पेंटिंग खराब हो सकता है देखिए हमारा पाइब उपर में है जो कि पाइब के थो हमारा यह आया हो है तार को भी कनेट कर रहे हैं जो LED पैनल लाइट है हमारा यह लाइट हमारा दो कोलर का जलेगा बीच वाला वाइट का आएगा साइड वाला ब्लू में आएगा देखिए तार अंदर डालके यह जो क्लीप को प्रेस करके छोड़ दिये यह अपने आप सेट हो रहे हैं यह जो सिरिंग का डिजाइन है पास में कभी कभार चैनल रहता है उस चानल को भी देखना पड़ेगा कहीं वह चानल गिर गया तो यह कटिंग हमारा खराब हो जाएगा फिर तुसरे जगा कटना पड़ेगा थोड़ा इधर उधर होता रहता है उसको उनली को क्या अभियाम कर रहे। यह तरफ जो लाइट लग रहा है सिंगिल क्लार का यह अं शिर्फ ॉईट ही आए इसका लाइट है और उस तरफ जो दिया हुआ होद डबल बाला लाइट है क्या दोस्तो अगर चैनल पर नहींसे ल sistema को सब्सक्राइब करें वीडियो को लग रहा है हमको कमेंट करके जरूर बताएं और किस टोपिक पेज आपको चाहिए हमको बताएंगे तो हम उसी टोपिक में वीडियो लाने के कोशिज करेंगे देखिए अभी हमारा जो चारों लाइट कतम हो गया फिटिंग हो गया उसके बाद यह कैसे दीख रहा है दोस्तो यह जो अंदर वाला है यह स्ट्रीप लाइट लगा वाए जो यलो यलो कलर का दिख रहा है वो स्ट्रीप लाइट लगाना भी कैसा है हम आगले वीडियो में दिखाएंगे आपको जरूर देखना हमारे वीडियो तब तक हमारे चैनल पर लग रही है चैनल कर सब्सक्राइ झाल झाल